आज हम काटने जा रहा है सिम्पल ब्लॉज की कटिंग अकवार पर कपड़े पर जल्दी खराब बेजाता है इसलिए हम आकवार पर बता रहे हैं यह हमारा बैक पारथ और यह फ्रेंट पारथ है बैक पार डेरींच छोटा रखना पड़ता है फ्रेंट देर इंच बड़ा य इसे नाप लेंगे यह हमारा 14 इंच बैट रहा है तैयार हम यह साड़े बारा इंच हो जाएगा यह अपने जितना आपको रखना है इतना रख सकते हो हमने साड़े बारा इंच तैयार रखना है आधा इंच उपर आ जाएगा और एक इंच नीचे अब हम इसके मुड़े यानि की तीरा तीरा रखेंगे हम साथ इंच यह नीचे को भी हम साथ इंच ही रखेंगे और सीधी लाइन खेंगे और हमारी चेस्ट हमें 32 है तो 32 का हमें चोथाई भाग 8 रखनी है और कमर हमारी उपर से आधा इंच कम करके सड़े साथ यह हमें पूरी लाइन डोप लेनी है अब ऐसे ही हमें एधर सीधी लाइन ऐसे कर लेना है और हमें इसका आर्मूल का एक इंच ऐसे लाइन खीच लेनी है फिर हम ऐसे आर्मूल की रोलाई देनी और दो इंच हमें एफ्ट्रा कपड़ा रखना जो हमें शिलाई से बचागा और फाल तो कपड़ा काड़ देंगे अब हम इसकी कटिंग कर देंगे हमने कटिंग कर दिया है प्रेंट और बैक पार्ट हमने एक साथ काटे हैं अब इसे हम दोनों पार्ट को अलग-अलग कर देंगे हुआ यह हमारा बैक पार्ट है और यह हमारा फ्रेंट पार्ट है अब आगए हम इसमें चुन्ट के निसान लगा लेंगे पहले हम गला फ्रेंट पार्ट दो इंच गले का निसान और अपने जितना आपको रखना है जितना रख लेंगे हम बना रहे हैं साथ इसका तो इंसे था है अब हमें ढोलाई दे देंगे मुड़े भी तीन ही इंच के रांग पार्ड में तीन इंच के रखेंगे तीन ही इंच के रखेंगे जितना लगाते हैं यहां से तीन इंच फिर यहां से थीन इंच पर और इधा से थीन इंच और यहां से धाय इंच गोलाई अब हमें इसका चार इंच पर चुन्मत का निशान ही आ लगा लेना है और दाई इंच पर आगे का चुन्मत और शाड़े पांच इंच का यहाला चुन्मत और धाई इंच का बोलाई इंच के पास का चुन्मत और इसे ऐसे कर देंगे अब हम ऐसे ही इसमें लगा लेंगे निशान दूसरे लाले पार्ट का अब हमारे निशान अब हम बैग पार्ट के गले को कटिंग करते हैं इधर इसमें हम साइब इसको भी हम दू इधर से और आर इंच लंबाई इसको भी हम दू इधर से और आर इंच लंबाई और आ यूज़न दूसरे निशान पीछे के तरफ दालें है दूसरे तीन इच अब इंच लंबाई यह हमारा सिंपल ग्लोज की कटिंग हो चुकी है यह हमारा बैप पार्ट है और यह हमारा ट्रंट पार्ट है